पोषण आहार की कमी के कारण जो मरीज होते हैं उनको जो टीबी की दवाई जो हम देते हैं वो सही तरीके से कारगर नहीं हो पाती, जिसके कारण वो समय पे स्वस्थ नहीं हो पाते हैं।
नमस्कार, Bastar Varta में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। विभिन्न प्रकार की बीमारियों की रोकथाम के लिए सरकार एवं स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जाते हैं। इसी के तहत टीबी मरीज को स्वस्थ करने के लिए भी कई प्रकार के प्रोग्राम सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं। तो सरकार के द्वारा Nishchay Mitra रजिस्ट्रेशन का प्रोग्राम करवाया जा रहा है। यह प्रोग्राम जिला क्षय उन्मूलन केंद्रों के माध्यम से किया जा रहा है। क्या है Nishchay Mitra? ये Nishchay Mitra किस प्रकार से इस बीमारी के रोकथाम में सहायक सिद्ध होंगे? हमारे साथ जिला क्षय विभाग के कर्मचारी हैं, उनसे बात करते हैं। सर, सबसे पहले अपना परिचय हमारे दर्शकों को देंगे।
मेरा नाम प्रशांत सिंह ठाकुर है। जिला क्षय नारायणपुर केंद्र में मैं एस टी एल एस के पद पर हूँ 2014 से। मुझे लगभग 10 साल हो गए हैं कार्य करते हुए। वर्तमान में हमारे ज़िले में बहुत से टीबी मरीज लगातार पाए जा रहे हैं, जिनको स्वस्थ करने के लिए हमको अतिरिक्त पोषण आहार की आवश्यकता होती है।
सर, आपके ऑफिस के माध्यम से जो Nishchay Mitra रजिस्ट्रेशन करवाया जा रहा है, ये क्या है Nishchay Mitra? किस प्रकार से ये Nishchay Mitra जो है टीबी मरीजों के रोकथाम के लिए सहायक सिद्ध होंगे, हमारे दर्शकों को बताएंगे।
जैसा कि आपने सुना Nishchay Mitra शब्द, Nishchay Mitra निश्चय एक ये हमारा ऑनलाइन पोर्टल है जिसमें हम ज़िले के समस्त जो टीबी मरीज होते हैं उनका ऑनलाइन हम एंट्री करते हैं, जिसमें पूरे राज्य पूरे देश के मरीजों की हम संख्या देख सकते हैं। एक्चुअल में जो हमारे टीबी मरीज होते हैं उनको पूरी तरीके से स्वस्थ होने के लिए अतिरिक्त पोषण आहार की आवश्यकता होती है, जिनको वो लेने में असमर्थता बताई जाती है उनके द्वारा। तो इसी कारण सरकार द्वारा यह चलाया जा रहा है कि Nishchay Mitra बनाकर हम उनके माध्यम से ज़िले के मरीजों को पोषण आहार उपलब्ध कराएं ताकि वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो सकें। पोषण आहार की कमी के कारण जो मरीज होते हैं उनको जो टीबी की दवाई जो हम देते हैं वो सही तरीके से कारगर नहीं हो पाती, जिसके कारण वो समय पे स्वस्थ नहीं हो पाते हैं और भविष्य में भी उन्हें पुनः टीबी होने की संभावना होती है, जिसके कारण अगर वो समय पे सही पोषण आहार के साथ टीबी की दवाई लें तो वो जल्द ही स्वस्थ हो सकते हैं और जिसके कारण जो अपने आसपास के जो हैं उनसे सगे संबंधी परिवारजन आस पड़ोस के लोग उनको भी टीबी होने की चांसेस बहुत कम होंगे, जिससे मरीजों की संख्या कम में कमी आएगी और हमारा जो देश है वो टीबी मुक्त हो सकेगा।
सर, ये जो Nishchay Mitra है, जो अतिरिक्त पोषण आहार की जो टीबी पेशेंट को आवश्यकता होती है, वो उनके स्वयं के व्यय से क्या उन्हें देना होगा?
Nishchay Mitra बनाया जा रहा है ताकि जो Nishchay Mitra हैं वो अपने खर्च पर मरीज को अपने स्वेच्छानुसार वो मरीज को गोद लेंगे। अब उनकी स्वेच्छा होती है कि वो कितने मरीजों को गोद लेंगे। अब वो स्वैच्छिक रूप से गोद मरीज को गोद लेकर चाहे वो अपने वार्ड के हिसाब से ले सकते हैं या ब्लॉक के हिसाब से ले सकते हैं या वो एक गिनती में भी ले सकते हैं कि मैं पाँच मरीज़ को गोद लूँगा या मैं दस मरीज़ को ले गोद लेकर उनका पोषण आहार छः महीने तक जब तक उनका इलाज का अवधि होगा मैं उन्हें उपलब्ध कराता रहूँगा। ये व्यक्ति के ऊपर या पार्षद या अपने अपने ऊपर उनका वो रहेगा स्वैच्छिक रूप से कि वो किस प्रकार से देना चाहते हैं।
सर, हमारे दर्शकों को बताएंगे कि T.B. bimari से प्रतिवर्ष कितने लोगों की मृत्यु होती है और एक T.B. Patient से कितने लोग उससे प्रभावित होते हैं?
वैसे तो देश में लगभग हर साल दस से बीस हज़ार जो व्यक्ति होते हैं T.B. से उनकी मृत्यु होती है। और एक मरीज़ की अगर सही समय पर जांच ना हो तो वह मरीज़ अपने आसपास के लोगों में लगभग दस दिन के अंदर दस से पंद्रह लोगों को संक्रमित कर सकता है, जिसके कारण मरीजों की संख्या बहुत बढ़ते जा रही है वर्तमान में हमारे ज़िले में। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा T.B. मरीजों को सही समय पर खोजकर उनका जांच कर, करवाना चाहिए और ताकि उनका समय पर उपचार हो सके और वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को संक्रमित नहीं नहीं कर सके।
ये थे क्षय विभाग के S T L S sir, इन्होंने हमें Nishchay Mitra के बारे में बताया। मैं आपको बताना चाहूँगा, यह कार्यक्रम न केवल छत्तीसगढ़ अपितु पूरे भारत देश में यह Nishchay Mitra का रजिस्ट्रेशन करवाया जा रहा है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो T.B. Patient है वो आर्थिक रूप से उतने सक्षम नहीं हो पाते जिससे वे अतिरिक्त पोषण आहार ले सके। अतिरिक्त पोषण आहार न लेने के कारण जो दवाई है T.B. का वो काम नहीं करता, जिससे उनकी मृत्यु हो जाती है। तो सरकार ने एक पहल की है जिससे जो सक्षम वर्ग के लोग हैं या फिर जो अन्य लोग हैं वे अपने अपने ज़िले में T.B. Patient जो है उन्हें गोद लें और गोद लेके उन्हें पोषण आहार उपलब्ध कराएं, जिससे कुल छः माह का जो T.B. Treatment चलता है, इन छः माह में उन्हें अतिरिक्त पोषण आहार मिलेगा, जिससे उन्हें एक नया जीवन मिलेगा। साथ ही जो अन्य लोग जो संक्रमित होते हैं उससे भी बचाव होगा। तो मैं अपील करूंगा कि आप भी अपने अपने क्षेत्र के जो T.B. मरीज है उन्हें यथाशक्ति गोद लें और उन्हें पोषण आहार उपलब्ध कराएं। ये पोषण आहार कोई भी व्यक्ति या एनजीओ या संस्था ले सकता है। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हों तो आप हमारे YouTube channel Bastar Varta को लाइक से या सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।